हेलो गाइस, वीडियो में आपका स्वागत है। एंड आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप एक प्लेयर परचेज़ करते हैं और उसके बाद भी वो परचेज़ नहीं होता है। आप बहुत दिन तक वेट करते हैं, बहुत टाइम तक वेट करते हैं, फिर भी वो परचेज़ नहीं हो रहा होता है। उसके रिगार्डिंग प्रॉब्लम क्या है, क्यों ये परचेज़ नहीं होता है, ये रीज़न आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और इसका जो पॉसिबल सॉल्यूशंस है और एक्सप्लेनेशन है मैं आपको बता दूंगा वीडियो के अंदर। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए तो तभी आपको समझ में आएगा कि ये क्या प्रॉब्लम आ रही है आपके साथ और आपका प्लेयर परचेज क्यों नहीं हो रहा है। एग्जाम्पल लेते हैं ये रोनाल्डो का कार्ड को। मैं ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करूँगा, बहुत ईजीली डायरेक्टली समझा देता हूँ आपको। सेल्स क्वांटिटी जो लिखा है ना, वो सेल्स साइड है, जो ब्लू कलर में होता है वो सेल्स होता है और उसके साइड में प्राइस होता है, ठीक है। ये प्राइस अगर आपके पास इतने पैसे हैं, आप ये प्राइस डाल के परचेज़ करेंगे तो कार्ड आप बाय कर लेंगे डायरेक्टली, कोई इशू नहीं आएगा। लेकिन जब ये सेल्स रेड वाले जो क्वांटिटी है वो परचेज़ के लिए, जब जो आप कोई भी प्लेयर परचेज़ करते हो वो परचेज़ के लिए है, ठीक है, और ब्लू वाली सेल्स के लिए। तो सेल्स मतलब अगर वो मार्केट में कार्ड अवेलेबल है एंड आपने परचेज़ किया, वो अमाउंट जो यहाँ शो कर रहा है ब्लू लाइन में, किसी भी ब्लू लाइन में, तो वो कार्ड आप बाय कर पाएंगे, ठीक है, आपको टाइम नहीं लगेगा। लेकिन वहीं पे अगर इन केस आपको दूसरा कार्ड का एग्जांपल दिखाता हूँ मैं, जैसे कि ये एम्बापे का न्यू कार्ड देखिए, इधर सेल्स करने के लिए कोई है ही नहीं, मतलब कोई बेच ही नहीं रहा है वो कार्ड, ठीक है। परचेज़ करने वाले बहुत सारे हैं, साढ़े चार सौ जन ये हैं, टोटल फाइव हंड्रेड लोग हैं जो ख़रीदना चाहते हैं और अमाउंट उतना दे सकते हैं, वो परचेज़ के लिए डाल दिए हैं, लेकिन वो मार्केट में ही अवेलेबल नहीं है, किसी ने सेल ही नहीं किया है वो कार्ड, तो आप बाय कहाँ से करेंगे? इसका सीधा सीधा एग्जांपल है सप्लाई एंड डिमांड। अगर सप्लाई नहीं होगी, पीछे से आएगा ही नहीं, वो कार्ड ही कोई मार्केट में बेचेगा नहीं, तो आप खरीदेंगे कैसे? अगर आप अपना कोई भी कार्ड बेचते हैं, वो कोई ख़रीदता है ना, अगर आप वो बेचेंगे ही नहीं तो आपका कार्ड खरीदेंगे कैसे? तो कोई बेच नहीं रहा, इसलिए आपके पास कार्ड आ नहीं रहा है, भले ही आप अमाउंट पे कर रहे ना चाहते हैं एंड परचेज़ कर चुके हैं, लेकिन वो पेंडिंग रहता है, हर टाइम परचेज़ नहीं होता है। और एक जैसे ये कार्ड, यूजुअली ये कार्ड्स के साथ यही प्रॉब्लम है, जो ज़्यादा डिमांड है जिस कार्ड की, बहुत जन उस कार्ड को ख़रीदना चाहते हैं और आप भी वही कार्ड परचेज़ करते हैं, तो चेक कीजिएगा जो यहाँ क्वांटिटी है वो देखिए नाइन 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 प्लस, मतलब इतने हज़ारों लोग उसको ख़रीदना चाहते हैं, लेकिन कोई बेच ही नहीं रहा है, मार्केट में बेच ही नहीं रहा है, तो इसलिए आपका कार्ड परचेज़ होता ही नहीं है। वही मेन रीज़न है कि आप परचेज़ कर देते हैं, आप अमाउंट भी डाल दिए रहते हैं, लेकिन वो कार्ड नहीं आ पाता आपके पास।
इसका कोई डायरेक्ट सॉल्यूशन नहीं है कि जैसे कि मैं आपको कोई ट्रिक बता दूं कि आप बाय कर पाएंगे या जल्दी परचेज हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि ये सीधा सप्लाई डिमांड का गेम है पूरा का पूरा। अगर कोई कार्ड बेच नहीं रहा तो आप खरीद नहीं पा रहे। तो जब भी आप कार्ड खरीदते हैं या जो भी कार्ड आपको ख़रीदना है, इन फ्यूचर ख़रीदना है, अभी ख़रीदना है, उसमें चेक ज़रूर कीजिएगा या अभी जो आप कार्ड है आपके पास पर्टिकुलरली उसमें क्या शो कर रहा है। जैसे एमएससी के कार्ड में सेल्स इतने जन करना चाहते हैं, ब्लू में है वो सारे परचेज सेल कर रहे हैं लेकिन कोई ख़रीदने वाला नहीं है, तो वो कार्ड उनका नहीं बाय हो रहा है, कोई ख़रीद नहीं रहा है तो वो सेल नहीं कर पा रहे हैं। आपके साथ भी कार्ड सेल करते टाइम भी ऐसा होता होगा कि बहुत टाइम तक सेल ही नहीं हो रहा है आपका कार्ड, आप डाल दिए हैं मार्केट में लेकिन बिकता ही नहीं है वो कोई ना कोई, क्योंकि कोई ख़रीदने वाला नहीं है, उनकी डिमांड नहीं है मार्केट के अंदर। अब आप अपने मार्केट में जाके जिस प्लेयर को आप बोल रहे होंगे या आप नहीं खरीद पा रहे हैं उस पर प्लीज़ परचेज क्लिक करके ये चीज़ देखिएगा कि वो मार्केट में अवेलेबल होगा तो ब्लू लाइन में दिखाएगा और कितना अमाउंट, उतना अमाउंट आप पे करेंगे तो डायरेक्टली ख़रीद पाएंगे, टाइम बिल्कुल नहीं लगने वाला। लेकिन इन केस आप बाय कर दिए और उन, वो कार्ड कोई बेचना नहीं चाहता है मार्केट के अंदर, तो ये वाला जैसे रोनाल्डो में शो कर रहा है कि लाइक ख़रीदने वाले बहुत हैं लेकिन बेच नहीं रहे, तो आपका कार्ड बाय नहीं होने वाला है जब तक उस कार्ड को कोई मार्केट में ना डाले। तो I think आप लोग अब समझ गए होंगे आपका कार्ड क्यों बाय नहीं हो रहा है, ठीक है गाइज। लेकिन इसका कोई श्योर शॉट सॉल्यूशन है नहीं, इसलिए जो था मैंने आपको बता दिया। Thanks for watching the video, and video आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को शेयर भी कीजिए अगर आपका कोई फ्रेंड है जो फीफा खेलता है उसके साथ भी सेम प्रॉब्लम आ रही है। अगर वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं एंड मैं रिप्लाई करूँगा। और अगर आप चाहें तो मेरे INSTAGRAM पे मुझे फॉलो कर सकते हैं एंड कुछ डाउट होगा तो मुझे वहाँ भी टैग कर सकते हैं, यहाँ डायरेक्टली मेरे इनबॉक्स में टेक्स्ट करके मुझे पूछ सकते हैं, मैं हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आपको और भी कोई रिगार्डिंग टॉपिक के वीडियो चाहिए तो वो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए एंड मैं वो वीडियो जल्दी से जल्दी बनाने की कोशिश करूँगा। Thanks for watching.